मेरठ के किठौर थाना क्षेत्र के माछरा गांव में हाई टेंशन लाइन की चपेट में आकर एक किसान की मौत हो गई। घटना से गुस्साए ग्रामीणों ने विद्युत विभाग के अधिकारियों पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए जमकर हंगामा किया। मौके पर पहुंचे प्रशासनिक अधिकारियों ने मुआवजे का आश्वासन देते हुए ग्रामीणों को शांत किया।
दरअसल गांव का रहने वाला 50 वर्षीय राम प्रसाद अपने खेत में एक पेड़ की छटाई कर रहा था। बताया जाता है इसी दौरान राम प्रसाद का हाथ पेड़ के निकट से गुजर रही 11000 वोल्ट की हाई टेंशन लाइन के तार पर छू गया, जिसके बाद राम प्रसाद के शरीर में ब्लास्ट हुआ और वह जमीन पर गिर गया। धमाका सुनकर आसपास के खेतों में काम कर रहे ग्रामीण मौके पर पहुंचे तो उन्हें अधजली हालत में राम प्रसाद का शव जमीन पर पड़ा देख उनके होश उड़ गए। घटना की जानकारी मिलते ही मृतक के परिवार में कोहराम मच गया। घटना से गुस्साए परिवार के लोगों और सैकड़ों ग्रामीणों ने हंगामा शुरू कर दिया। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजने का प्रयास किया, लेकिन ग्रामीण एसडीएम मवाना को मौके पर बुलाने की मांग पर अड़ गए। बाद में घटना स्थल पर पहुंचे कानूनगो निजामुद्दीन ने विद्युत विभाग के तमाम क्षेत्रीय अधिकारियों को कॉल की, लेकिन मामले की जानकारी मिलते ही सभी अधिकारियों ने अपने मोबाइल स्विच ऑफ कर लिए। काफी देर चली जद्दोजहद के बाद कानूनगो ने पीड़ित परिवार को मुख्यमंत्री राहत कोष से मुआवजा दिलाने का आश्वासन दिया, जिसके बाद मृतक के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया।